आज हम आप लोगों को बायोलॉजी के Most Important Question बताएंगे जो एग्जाम्स के लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट हैं। चलिए शुरू करते हैं। पहला क्वेश्चन है, जनद किससे बनता है? चार ऑप्शन आपके सामने दिए गए हैं और पूछा गया है जनद अथवा गोनेड्स किससे बनता है? तो ऑप्शन सही होगा इसमें से बी वाला, मीसोडर्म से बनता है। आपको बता दें कि प्राथमिक लैंगिक अंगों को जनद अथवा गोनेड्स कहा जाता है और इसी में युग्मकों का निर्माण होता है, यानी गोनेड्स में ही युग्मक बनते हैं। और पुरुष में जनद या गोनेड्स को वृषण अथवा टेस्टिस कहते हैं और मादा या स्त्री में जनद को अंडाशय अथवा ओवरी कहा जाता है। और एक्टोडर्म, मीसोडर्म, एंडोडर्म ये तीनों जननिक स्तर होते हैं जिनसे भ्रूण का विकास होता है। फिर दूसरा क्वेश्चन है, कार्पस ल्यूटियम किससे बनता है? चार सेल्स दी गई हैं, इनमें से किस सेल्स के द्वारा कार्पस ल्यूटियम का निर्माण होता है? ऑप्शन सही होगा इसमें से सी वाला, फॉलिकल सेल्स के द्वारा कार्पस ल्यूटियम का निर्माण होता है। आपको बता दें कि फॉलिकल कोशिकाएं रुधिर के थक्के के साथ कार्पस ल्यूटियम को बनाती हैं। कार्पस ल्यूटियम पीले रंग की होती है, एक ग्रंथिल रचना होती है, इसी से प्रोजेस्ट्रॉन नामक हार्मोन निकलता है। फॉलिकल सेल्स को पुटक सेल्स भी कहा जाता है, यानी इसी से प्रोजेस्ट्रॉन हार्मोन स्रावित होता है और फॉलिकल सेल्स जो होती हैं इन्हें पुटक कोशिकाएं भी हिंदी में कहा जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, लीडिंग कोशिकाओं का पाया जाना तथा उनसे निकलने वाले पदार्थ क्रमशः होते हैं। यानी लीडिंग कोशिकाएं कहाँ पाई जाती हैं और उनसे कौन सा पदार्थ निकलता है, ये पूछा गया है। तो इसका आंसर कौन सा सही होगा? चार ऑप्शन दिए गए हैं, हर एक ऑप्शन में दो दो चीजें हैं, यानी पहले वाला है लीडिंग कोशिकाएं कहाँ पाई जाती हैं और उसके बाद उनसे निकलने वाले पदार्थ का नाम लिखा गया है। तो ऑप्शन सही होगा इसमें से सी, लीडिंग कोशिकाएं टेस्टिस में पाई जाती हैं और उनसे टेस्टोस्टेरोन नामक हार्मोन स्रावित होता है। आपको बता दें कि लीडिंग कोशिकाएं पुरुष जो होता है पुरुष, पुरुष के वृषण अथवा टेस्टिस में पाई जाती हैं और इन्हें अंतराली कोशिकाएं भी कहा जाता है। अंतराली कोशिकाएं, इन्हीं कोशिकाओं से नर हार्मोन टेस्टोस्टेरोन स्रावित होता है। यह हार्मोन पुरुष में सहायक जनन ग्रंथियों और द्वितीयक लैंगिक लक्षणों का विकास करता है। जो नर हार्मोन है टेस्टोस्टेरोन, यह क्या करता है? सहायक जनन ग्रंथियों और द्वितीयक लैंगिक लक्षणों का विकास करता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, यदि स्तनीय अंडाणु निषेचित नहीं हो पाता है तो निम्नलिखित में से कौन सा एक संभावित नहीं है? अगर निषेचित नहीं होगा तो कौन सा संभावित नहीं है? तो आंसर सही होगा इसमें से पहला, एस्ट्रोजन स्रावण और भी कम हो जाएगा। एस्ट्रोजन स्रावण एस्ट्रोजन हार्मोन है जो स्त्री जनन हार्मोन होता है।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, जरायुज या वाइवापरस जंतु हैं। जरायुज जंतु कौन से हैं? चीक, इंसेक्ट, फ्रॉग, रैबिट। तो आंसर इसमें सही होगा डी वाला, जरायु जंतु रैबिट होता है। आपको बता दें, ऐसे जंतु जो शिशु उत्पन्न करते हैं, यानी जो बच्चे पैदा करते हैं, उन्हें जरायुज कहा जाता है। यानी ऐसे जंतु जो अंडे नहीं देते बल्कि बच्चे पैदा करते हैं, उन्हें ही क्या कहते हैं? जरायुज कहते हैं। जैसे स्त्री है, गाय है, ये सब क्या करते हैं? बच्चे पैदा करते हैं, अंडे नहीं देते हैं। तो बच्चे पैदा करने वाले को ही जरायुज या वैवपरस कहा जाता है। फिर नेक्स्ट क्वेश्चन है, मानव अंडाशयी चक्र के 28वें दिन में अंडोत्सर्ग किस दिन होता है? जो अंडाशयी चक्र होता है उसके 28 दिन में अंडोत्सर्ग किस दिन होता है? तो ऑप्शन सही होगा इसमें से सी वाला, चक्र के चौदहवें दिन। मैंने एमसी वाला जो वीडियो बनाया था उसमें अच्छे से आपको समझाया था कि चौदहवें दिन अंडा निकलता है, तो अंडोत्सर्ग का मतलब अंडा निकलता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हार्मोन टेस्टोस्टेरोन, एस्ट्रोजन व कार्टिकल हार्मोन किसके उदाहरण हैं? चार ऑप्शन आपके सामने दिए गए हैं और पूछा गया है ये किसके उदाहरण हैं। आंसर सही होगा इसमें से बी, एस्ट्रॉयड के उदाहरण होते हैं। आपको बता दें, एस्टेरॉयड एक प्रकार का रासायनिक पदार्थ होता है और स्टेरॉयड हार्मोन वसा में घुलनशील हार्मोन होता है। जो स्टेरॉयड हार्मोन है ये वसा में, फैट में घुलनशील हार्मोन्स होते हैं। कुछ प्रमुख स्टेरॉयड हार्मोन जैसे एस्ट्रोजन है, प्रोजेस्ट्रॉन है, टेस्टोस्टेरोन है, ये क्या वसा में घुलनशील होते हैं, स्टेरॉयड हार्मोन कहलाते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, वृषण की जनन एपिथेलियम के बीच पाई जाने वाली आधार कोशिकाओं को कहते हैं। वृषण की जो जनन एपिथेलियम है उसके बीच में जो आधार कोशिकाएं पाई जाती हैं उन्हें क्या कहा जाता है? आंसर सही होगा इसमें से सी, सर्टोली सेल्स कहा जाता है, अथवा सर्टोली सेल्स को सर्टोली की कोशिकाएं कहते हैं। आपको बता दें, वृषण को अंग्रेजी में टेस्टिस कहते हैं। टेस्टिस या वृषण में ये जो सर्टोली की कोशिकाएं पाई जाती हैं इन्हें अवलंबन कोशिकाएं भी कहा जाता है। अवलंबन कोशिकाएं, और अवलंबन कोशिकाओं को सपोर्टिंग सेल्स भी कहा जाता है और इन्हें ही उपचारक कोशिकाएं भी कहते हैं। उपचारक कोशिकाएं अथवा अंग्रेजी में नर्स सेल्स कहा जाता है। सर्टोली कोशिकाएं जो होती हैं ये कोशिकाएं शुक्राणुओं अथवा स्पर्म को सुरक्षा प्रदान करती हैं और साथ ही साथ विकसित हो रहे शुक्राणुओं को पोषण व ऑक्सीजन भी देती हैं और इन्हीं से इनहिबिन नामक प्रोटीन हार्मोन स्रावित होता है। इनहिबिन जो प्रोटीन हार्मोन्स होता है वो इन्हीं से स्रावित होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, कार्पस ल्यूटियम कहाँ पाया जाता है या कहाँ होता है? जो कार्पस ल्यूटियम है वो कहाँ होता है? यूट्रस, वेजिना, ओवरी, थाइमस, कहाँ होगा? ऑप्शन सही होगा इसमें से सी वाला, कार्पस ल्यूटियम ओवरी में पाया जाता है, ओवरी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, परखनली शिशु का अभिप्राय है। परखनली शिशु का अभिप्राय क्या होता है? आंसर सही होगा इसमें से सी, निषेचन इन विट्रो और फिर गर्भाशय में प्रतिरोपण। यदि आप लोग परखनली शिशु पर वीडियो देखना चाहते हैं तो मेरे चैनल में फुल वीडियो अपलोडेड है, आप लोग जाकर के वीडियो को देख सकते हैं। अच्छे से मैंने इसमें समझाया हुआ है परखनली शिशु यानी टेस्ट ट्यूब बेबी को। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निषेचन के दौरान शुक्राणु अंडाणु का छेदन किसके द्वारा करता है? जो शुक्राणु होता है वो अंडाणु का छेदन किसके द्वारा करता है? माइटोकॉन्ड्रिया, सेंट्रोसोम, एक्रोसोम, इनमें से कोई नहीं। ऑप्शन सही होगा इसमें से सी, एक्रोसोम के द्वारा करता है। आपको बता दें, एक्रोसोम शुक्राणु अथवा स्पर्म का सबसे आगे वाला भाग होता है और एक्रोसोम के अंदर अपघटनीय एंजाइम पाए जाते हैं जो अंडे को बाहरी परत, जो अंडे की बाहरी परत होती है उसको गलाने का कार्य करते हैं, मतलब अंडाणु का फेदन करते हैं, छेदन करते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, ग्राफियन पुटिकाएं किस हार्मोन का स्रावण करती हैं? चार ऑप्शन दिए गए हैं और पूछा गया है ग्राफियन पुटिकाएं किस हार्मोन का स्रावण करती हैं। आंसर सही होगा इसमें से बी वाला, ग्राफियन पुटिकाएं एस्ट्रोजन हार्मोन का स्रावण करती हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, नर में द्वितीयक लैंगिक लक्षणों के लिए अनिवार्य हार्मोन है। जो द्वितीयक लैंगिक लक्षण होते हैं उसके लिए हार्मोन, तो नर हार्मोन टेस्टोस्टेरोन अनिवार्य हार्मोन होता है। बाकी सभी मादा हार्मोन है, क्योंकि नर हार्मोन यानी नर में द्वितीयक लैंगिक लक्षण कहा गया है, इसलिए टेस्टोस्टेरोन सही होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, फैलोपियन नली किसका भाग है? फैलोपियन नली, तो फैलोपियन जो नलिका होती है वो ओविडक्ट का भाग होती है। ओविडक्ट को अंडवाहिनी कहा जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, किस प्रकार के हार्मोन्स आर्तव चक्र यानी मेंस्ट्रुएशन साइकिल को नियंत्रित करते हैं? यानी किस प्रकार के हार्मोन एमसी को नियंत्रित करते हैं? तो आंसर सही होगा इसमें से डी वाला, एफएसएच, एलएच और एस्ट्रोजन हार्मोन आर्तव चक्र अथवा मेंस्ट्रुएशन साइकिल अथवा एमसी को नियंत्रित करते हैं। एफएसएच यानी फॉलिकल स्टिमुलेटिंग हार्मोन, एलएच यानी ल्यूटिनाइजिंग हार्मोन और एस्ट्रोजन हार्मोन, ये एमसी को नियंत्रित करते हैं, कंट्रोल करते हैं। आशा है आप सभी लोगों को सभी क्वेश्चन अच्छे से समझ में आ गए होंगे। समझ में आ गए हों तो वीडियो को लाइक और शेयर कीजिए। चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। धन्यवाद।